नमस्कार M V health tips channel में आपका स्वागत है। दोस्तों, मेरे चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर करें, क्योंकि हम आपके सामने कुछ ऐसे टिप्स, ऐसी जानकारियाँ लेकर आते हैं जो आपके लिए जाना बेहद इंपॉर्टेंट होती हैं। तो चलिए दोस्तों, आज की वीडियो में देखते हैं क्या है खास। आज की वीडियो में यही है कि जिसके कम उम्र में बाल काले से सफ़ेद हो जाते हैं, उनको फिर से बालों को काला कैसे किया जाए। तो दोस्तों, आपको मैं कुछ ऐसे उपाय बता रही हूँ जिनसे आप अपने बाल फिर से काले कर सकते हैं। दोस्तों, कम उम्र में बाल सफ़ेद होना एक आम समस्या बन गई है। जी हाँ दोस्तों, इन समस्याओं का सबसे मुख्य कारण वो ये है कि जो आजकल हमारी बिजी लाइफ बन गई है और सबसे ज़्यादा खान पान में जो हम ध्यान नहीं देते, और तो और पोल्यूशन भी बहुत ज़्यादा फैल रहा है, उससे भी हमारे ये बाल सफ़ेद हो सकते हैं। ऐसे में समय से पहले आई हुई सफ़ेदी का ये ही इलाज नहीं है दोस्तों कि आप अपने बालों को कलर कर ले, डाई कर ले। इससे आपके बालों को बहुत ज़्यादा नुकसान होता है, आपकी आंखों पर भी बहुत ज़्यादा इफेक्ट पड़ता है और आपके बाल भी बहुत जल्दी जल्दी सफ़ेद होने लगते हैं। तो दोस्तों, आप gharelu nuskhe भी इस्तेमाल कर अपने बालों को काला कर सकते हैं बिना किसी साइड इफेक्ट के। चलिए दोस्तों, अब मैं आपका वक्त ज़ाया ना करते हुए इस वीडियो में आगे बढ़ती हूँ और आपको कुछ ऐसे उपाय बताती हूँ जिनके आपके बाल हो जाएंगे काले। तो सबसे पहले हम गौर करते हैं तोरी पर। जी हाँ दोस्तों, तोरी बहुत ज़्यादा फायदेमंद होती है। तोरी को काट कर नारियल के तेल में उबालें। तो दोस्तों, जब वह तोरी काली हो जाए तब उसे छानकर किसी बोतल में भर लें। रोजाना इस तेल को बालों पर लगाएं और धीरे-धीरे बाल आपके काले होना स्टार्ट हो जाएंगे। जी हाँ दोस्तों, अब हम बात करते हैं तिल के तेल की। तिल का तेल बालों के लिए बहुत ज़्यादा फायदेमंद होता है, साथ ही इसका सेवन करने से बहुत ज़्यादा लाभ होता है। यदि आप अपने भोजन में तिल का तेल को शामिल करते हैं तो आपके बाल लंबे समय तक काले और घने रहते हैं। सर धोने के लिए भी शिकाकाई पाउडर और माइलेज शैम्पू का इस्तेमाल करें। आइए दोस्तों, अगले नुस्खे की बात करते हैं। तो उसके लिए आपको एक कप चाय के पानी उबाल लें और उसमें एक चम्मच नमक मिलाएं। इस मिश्रण को बाल से धोने से एक घंटा पहले लगाएं। बाल आपके काले व घने हो जाएंगे। जी हाँ दोस्तों, नारियल के तेल में ताजे आंवले को इतना उबालें कि वह काला हो जाए। इस मिश्रण को ठंडा होने के लिए छोड़ दें। रोज सोने से पहले इसको अपने बालों में लगाकर उसे छोड़ दें और उसे सुबह सर धोएं। अदरक को पीसकर उसमें थोड़ा सा शहद मिलाकर उसका पेस्ट बनाएं और इसे सर पर लगाएं। इस उपाय को रोजाना करने से आपके बालों की सफेदी बहुत कम हो जाएगी और आपके काले बाल आपके पास फिर से आ जाएंगे। जी हाँ दोस्तों, बालों में रोज सरसों का तेल लगाने से आपके बाल हमेशा काले रहेंगे। नारियल के तेल में मीठे नीम की पत्तियों को इतना उबालें कि वह पत्तियां काली हो जाएं। इस तेल को हल्के हाथों से अपने बालों की जड़ों में लगाएं, आपके बाल घने व काले हो जाएंगे। तो दोस्तों, देखा आपने कि आप अपने बालों को काला कितना आसानी से कर सकते हैं बिना किसी बाहर के प्रोडक्ट से। तो दोस्तों, बाहर के प्रोडक्ट्स वैसे भी केमिकल युक्त होते हैं, केमिकल युक्त आपके बालों को और भी ज़्यादा नाश करते हैं। तो दोस्तों, क्यों ना आप इन घर के घरेलू उपाय का इस्तेमाल कर कर अपने बालों को काला करें। तो दोस्तों, आज के टिप्स में बस इतना ही। लौटूंगी एक नए टिप्स के साथ। मेरे चैनल को सब्सक्राइब और लाइक करना ना भूलिए।